नमस्कार दोस्तों, welcome back to SSC defenders. I hope आप सब सही होंगे। हम पहुंच चुके हैं चैप्टर नंबर फोर पे, PREAMBLE OF THE CONSTITUTION। आइए डिकोड करते हैं लक्ष्मीकांत को, क्या लिखा हुआ है इसके अंदर, क्या इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के अंदर। चलिए सबसे पहले अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे पहला TREAMBLE कौन था जिसने PREAMBLE को यूज़ किया, वो था अमेरिकन TREAMBLE। एंड कोई ये पूछे what is the meaning of PREAMBLE, so इसका मीनिंग होता है इंट्रोडक्शन और प्रीफेस टू द TREAMBLE। मतलब आपने अगर TREAMBLE के बारे में जानना है कि TREAMBLE कैसा है, क्या वो लोगों के लिए है, तो आपको उसका PREAMBLE पढ़ लेना चाहिए। एंड एक बहुत बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट थे जिनका नाम था एन ए पालकीवाला। इन्होंने बोला कि PREAMBLE जो है ना वो आइडेंटिटी कार्ड है TREAMBLE का, कि अगर आपको जानना है कि सार क्या है, समरी क्या है किसी भी TREAMBLE की, तो आप जान लीजिए, आप पढ़ लीजिए उसका PREAMBLE। अभी जो PREAMBLE है ना, ये PREAMBLE हमारे TREAMBLE का, ये किसके ऊपर बेस था? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के ऊपर बेस था। और ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन किसने बनाया था और किसने असेंबली के अंदर मूव किया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, वो थे पंडित नेहरू, जवाहरलाल नेहरू। एंड इस PREAMBLE को सबसे लास्ट में अडोप्ट किया गया किसके द्वारा? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा, ठीक है। एंड ये हमारा PREAMBLE सिर्फ एक बार ही इसमें अमेंडमेंट हुआ है, वो भी कब? Forty second constitutional amendment act nineteen seventy six. और इससे तीन वर्ड ऐड किए गए। इसकी एक शॉर्ट फॉर्म है एस एस आई, ठीक है ना, या फिर सिज से भी याद कर सकते हो, सोशलिस्ट सेकुलर इंटीग्रिटी। तो ये था इस पेज के अंदर जो हमने डिकोड किया। इसके बाद अगर हम टेक्स्ट की बात करें कि PREAMBLE के अंदर क्या-क्या चीज़ें लिखी गई है, तो चलिए स्टडी करते हैं। वी वी का मतलब यहाँ पर क्या है? हम सब। और हम सब का मतलब क्या है? The people of India. हम सब लोग हैविंग सोलमली रिजोल्व्ड, हम सब ने मिलकर ये चयन किया है, ये इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि हम इंडिया को एक sovereign, socialist, secular, democratic republic एंड नेशन बनाएंगे। एंड टू सिक्योर, तो हमारा नेशन कैसा है? हमारा नेशन सोवरिन है। सोवरिन का मतलब प्रभु, संप्रभुत्व है, मतलब कि हम अपने डिसीजन खुद लेंगे। हमारा देश कैसा है? सोशलिस्ट है, मतलब हम हर किसी व्यक्ति का, हर किसी व्यक्ति की ज़रूरतों का ध्यान रखेंगे, सोशलिज्म। हमारा देश कैसा है? हमारा देश सेकुलर है, धर्मनिरपेक्ष है, मतलब कि किसी की सब रिलीजन हमारे देश में बराबर होंगे। यह है सेकुलर का मतलब यहाँ पर। हमारा देश कैसा है? हमारा देश डेमोक्रेटिक है। हमारा देश रिपब्लिक है, मतलब इसका जो हेड है वो चूज करेंगे, कौन करेंगे? यहाँ के लोग। और साथ साथ में हम सिक्योर करते हैं सभी सिटीजन्स को जस्टिस। जस्टिस कैसा? Social and economic and political. Social और इकोनॉमिक जस्टिस के लिए हमारे THE CONSTITUTION के अंदर डाले गए directive principle of state policy and political justice के लिए हमारे THE CONSTITUTION में डाला गया fundamental right. And also secure करते हैं लिबर्टी। लिबर्टी कैसी? थॉट की, सोचने की, एक्सप्रेशन की, व्यक्त करने की, बिलीफ की, फेथ की, वर्शिप की। ये है लिबर्टी, स्वतंत्रता। पर लिबर्टी ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी सोचें, कुछ भी समझें, कुछ भी करें, नहीं। किसी के ऊपर आपकी लिबर्टी से नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं आना चाहिए। एब्सोल्यूट नहीं है, बट क्वालिफाइड है लिबर्टी यहाँ पर। इक्वालिटी है स्टेटस का, इक्वालिटी है अपॉर्चुनिटी की। और साथ साथ में हमारा जो THE CONSTITUTION है, हमारा जो PREAMBLE है, प्रमोट करता है फ्रेटर्निटी को, और फ्रेटर्निटी अश्योर करती है डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल, साथ साथ में unity and integrity of nation. और in our constituent assembly, constituent assembly में 26 नवंबर 1949 को हम सब ये जो THE CONSTITUTION है वो अडॉप्ट करते हैं, एनेक्ट करते हैं और अपने आप को ये THE CONSTITUTION देते हैं। मतलब कि हम ही हैं यहाँ पर जो कि ये THE CONSTITUTION अपने ऊपर लगा रहे हैं। तो पावर का सोर्स क्या है? पावर का सोर्स है लोग, ठीक है। अब इसके बाद क्या है कि हमारे PREAMBLE के अंदर इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, मतलब हमारा PREAMBLE क्या-क्या चीज़ें रिवील करता है वो स्टडी करते हैं। सबसे पहली बात तो source of authority of the CONSTITUTION, ये THE CONSTITUTION को लागू किसने किया? इस THE CONSTITUTION को लागू किसने किया? People of India, we the people of India.
नेचर कैसा है इंडियन स्टेट का? स्टार्टिंग में बोल दिया गया sovereign, socialist, secular, democratic and republican. Objective क्या है THE CONSTITUTION का? जस्टिस प्रोवाइड करना, लिबर्टी प्रोवाइड करना, इक्वालिटी प्रोवाइड करना, फ्रेटर्निटी प्रोवाइड करना। कब अडॉप्ट किया गया THE CONSTITUTION को, ये भी इसके अंदर रिवील होता है। इट इज़ 26 नवंबर 1949। ठीक है, अब कीवर्ड्स क्या-क्या हैं हमारे THE CONSTITUTION के अंदर, उस चीज़ को समझ लेते हैं। सबसे पहला है सॉवरेन। अब सॉवरेन का मतलब क्या होता है, चलिए देखते हैं। सॉवरेन का मतलब होता है कि इंडिया किसी के ऊपर डिपेंड नहीं है, इंडिया किसी की डोमिनियन नहीं है, सिंपल सी बात। इंडिया एक इंडिपेंडेंट स्टेट है, वो अपने काम, अपने बिजनेस, अपने कोई भी कार्य का डिसीजन वो खुद लेगा, किसी का इंटरनल या फिर एक्सटर्नल के दबाव में आके अपने डिसीजन नहीं लेगा। ये होता है सॉवरेन का मतलब। इसके बाद सोशलिस्ट। इंडिया के अंदर, इंडिया के THE CONSTITUTION के अंदर, PREAMBLE के अंदर, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के अंदर एक वर्ड ऐड किया गया सोशलिस्ट। हालाँकि स्टार्टिंग से ही जो हमारे जो फोर फादर थे, जो हमारे एंसेस्टर्स थे, एंड 1955 अवार्डी सेशन होता है कांग्रेस का, उसने बोला कि हमें कैसी सोसाइटी बिल्डअप करनी है, तो उन्होंने बोला सोशलिस्ट पैटर्न पर सोसाइटी डेवलप करनी है। गांधी भी सोशलिज्म के खिलाफ नहीं थे, गांधी भी सोशलिज्म के तरफ थे, वो चाहते थे सोशलिज्म हो। सरदार भगत सिंह, सभी सोशलिज्म चाहते थे ताकि समाजवाद हो, ठीक है ना, ताकि जो हमारा जो सोशलिज्म है और इंडिया का जो ब्रांड ऑफ सोशलिज्म है वो है डेमोक्रेटिक सोशलिज्म, मतलब private and public entity can, uh, work और we can say coexist together. और साथ साथ में अगर हम बात करें, हमारा जो सोशलिज्म है it is somewhat mixture of Marxism and Gandhism, और ज़्यादा हैवली लीनिंग है किसके खिलाफ, किसके तरफ, गांधीयन सोशलिज्म की तरफ। लेकिन हालाँकि ये जो सोशलिज्म है, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी जो कि 1991 में आई, उस कारण से ये सोशलिज्म थोड़ा सा डिल्यूट होता जा रहा है, बिकॉज सोसाइटी थोड़ा कैपिटलिस्टिक होती जा रही है। इसके बाद एक और वर्ड ऐड किया गया फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 के अंदर, ये था सेकुलर। तो इंडिया एक सेकुलर देश है। सेकुलर मतलब धर्मनिरपेक्ष, बट इंडिया के अंदर सेकुलरिज्म का मतलब वेस्टर्न कंसेप्ट ऑफ सेकुलरिज्म के मतलब से अलग है। हमारा जो THE CONSTITUTION है पॉजिटिव कंसेप्ट ऑफ सेकुलरिज्म को देखता है। कहने का मतलब क्या हुआ कि हम नेगेटिव कंसेप्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल मतलब कि सेकुलरिज्म को रिजेक्ट करते हैं। हमारे नज़र में सभी धर्म इक्वल हैं और सभी के लिए जो हमारी गवर्नमेंट है वो इक्वली प्रयत्न करती है, इक्वली वर्क करती है। फिर उसके बाद चीज़ आती है कि हमारे जो एक वर्ड ऐड हो, एक वर्ड है जो कि वो है डेमोक्रेटिक। अब डेमोक्रेटिक जो पॉलिटी होती है वो दो तरह की होती है, सिंपल सी बात, ठीक है। दो तरह की कैसे, एक तो है मोनार्की एंड दूसरा जो है बेसिक बात, ठीक है ना, एंड दूसरा है रिपब्लिक। डेमोक्रेसी दो तरह की भी होती है, एक है डायरेक्ट, एक है इनडायरेक्ट। डायरेक्ट के अंदर जो वहाँ के उस देश के लोग होते हैं वो डायरेक्ट डिसीजन लेते हैं, बट इंडिया क्योंकि इतना वास्ट देश है तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी थोड़ा सा होना पॉसिबल नहीं था, बिकॉज एक तो 100 करोड़ के करीब लोग हैं, हम 140 हो गए हैं फ़िलहाल तो, लेकिन उस टाइम की अगर मैं बात करूँ 60-70 करोड़ भी बहुत ज़्यादा लोग थे। और दूसरी बात, इतनी डाइवर्सिटी, इतना बड़ा ज्योग्राफिकल मतलब कि वो जो एक्सपेंस था हमारा, इसी कारण से डायरेक्ट डेमोक्रेसी थोड़ा पॉसिबल नहीं थी। हमने चुनी इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी, मतलब कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी, ठीक है ना। तो इसी कारण से हम इनमें से किसी भी चीज़ का referendum, initiative, recall and plebiscite का यूज़ नहीं करते, because it is a part of direct democracy, ठीक है। हमारे पास है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी दो तरह की होती है, एक तो पार्लियामेंट्री एंड प्रेसिडेंशियल। हमारे पास कौन सी है? हमारे पास है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी, ठीक है। तो हमने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ क्यों चूज़ करी? बिकॉज हमारा जो यूके के पैटर्न पर था, हमको पता था कि यूके कैसे वर्क करता है, तो उसी कारण से उसके पैटर्न पर ही हमने क्या कर ली, गवर्नमेंट बना ली। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी को हमने अडॉप्ट कर लिया, सिंपल सी बात, ठीक है ना। अब डेमोक्रेसी हमारे पास कैसी होनी चाहिए, सिंपल सी बात, ठीक है ना। हमारे पास जो डेमोक्रेसी है वो तीन तरह की होनी चाहिए। कैसे? एक तो है सोशल एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी, तीसरा है political democracy. Social, economic, political, तीन तरह की डेमोक्रेसी अपने पास होनी चाहिए, सिंपल सी बात, ठीक है ना। एंड अगर हम बात करें, सिंपल सी बात, अगर सोशल एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी की अगर हम बात करते हैं तो डिस्ट्रीब्यूटिव डेमोक्रेसी का पार्ट होता है, सिंपल सी बात, ठीक है ना। अगर हम बात करें पॉलिटिकल डेमोक्रेसी बिना सोशल डेमोक्रेसी के एग्जिस्ट नहीं कर सकती। और सोशल डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है कि जो लाइफ है ना, लाइफ के अंदर क्या हो, लिबर्टी हो, इक्वालिटी हो एंड फ्रेटर्निटी हो, सिंपल सी बात, ठीक है ना। एंड लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, इनको आपको एक साथ देखना पड़ेगा, इनको अलग-अलग नहीं देखना पड़ेगा, because बिना लिबर्टी के, है ना, अगर आपने क्या कर लिया, सिंपल सी बात, ठीक है ना, मान लो लिबर्टी नहीं है, लिबर्टी नहीं है तो इंडिविजुअल का जो प्रयत्न है वो छूट जाता है, सिंपल सी बात, ठीक है ना। इक्वालिटी नहीं होगी तो फ्रेटर्निटी नहीं होगी समाज के अंदर, सिंपल सी बात, ठीक है ना, जिससे झगड़े होंगे। तो इसी कारण से क्या बोला गया इसके अंदर, सिंपल सी बात, liberty can not be divorce from equality. Liberty equality के भी, मतलब कि लिबर्टी से इक्वालिटी डिवोर्स नहीं हो सकती, because and equality can not be divorce from liberty, no liberty and equality be divorce from the fraternity, क्योंकि बिना इक्वालिटी के लिबर्टी जो है वो सुप्रीमेसी जो है प्रोड्यूस कर देगा फ्यू और मैनी, और बिना इक्वालिटी के विदाउट लिबर्टी, सिंपल सी बात, इंडिविजुअल के इनिशिएटिव को किल कर देगा। इसी कारण से लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी एक ट्रिनिटी की तरह देखे जाने चाहिए, सिंपल सी बात, ठीक है ना। तो इसी कारण से भारत के अंदर सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल जो जस्टिस है और सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिक डेमोक्रेसी है वो भारत, अ, का एक प्रमुख अंग है, ठीक है। इसके बाद अगर रिपब्लिक की बात करूँ, सिंपल सी बात, ठीक है ना, अब डेमोक्रेटिक पॉलिटी को दो चीज़ों में कैटेगराइज किया जा सकता है, एक तो है मोनार्की एंड दूसरा है रिपब्लिक। मतलब कि मोनार्की के अंदर जो हेड होता है, सिंपल सी बात, वो जो हेड है वो हेरिडिटरी होता है, लेकिन जैसे कि ब्रिटेन के अंदर। और रिपब्लिक पॉलिटी के अंदर सिंपल सी बात, जो हेड होता है वो चूज़ किया जाता है बाय the people, और इट में बी डायरेक्ट और इट में बी इनडायरेक्ट, सिंपल सी बात, ठीक है ना। तो रिपब्लिक का मतलब हमारे प्रियम्बल में ये है, जो हमारा हेड है, मतलब हमारे जो प्रेसिडेंट है, स्टेट ऑफ स्टेट के जो हेड हैं, वो इनडायरेक्टली इलेक्टेड होंगे कितने साल के लिए, पाँच साल के लिए। रिपब्लिक के दो मतलब और निकलते हैं और it is very important for the MCQs. सबसे पहला मतलब क्या है, vesting of political sovereignty in the people, ठीक है, मतलब कि जो हमारा सिंगल इंडिविजुअल है, जैसे कि किंग है, उसके अंदर नहीं है, पीपल के अंदर सोवनिटी है, सिंपल सी बात। और दूसरा मतलब क्या है इसका कि हम किसी भी क्लास को प्रिविलेज्ड क्लास नहीं मानते, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलेगी और किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। समझ में आया? रिपब्लिक का मतलब ये भी होता है। इसके बाद जस्टिस की बात करूँ तो मैं, जस्टिस जो है प्रियम्बल के अंदर वो तीन तरह के जस्टिस की बात करता है।
कैसे? और ये जस्टिस किस किस रूप पे मिल सकता है? Social, economic and political. और सोशल और इकोनॉमिक जो जस्टिस होता है, सिंपल सी बात, ठीक है ना, अगर मैं बात करूँ सोशल और इकोनॉमिक जस्टिस, उसके लिए directive principle of state policies है, और पॉलिटिकल जस्टिस के लिए फंडामेंटल राइट है रिस्पेक्टिवली, ठीक है। सोशल जस्टिस डिनोट करता है कि हम इक्वल ट्रीटमेंट करें all the citizen without any social distinction based on caste, colour, race, sex, religion and so on. मतलब कि हम सोशल जस्टिस में क्या करते हैं, हम सभी सिटीजन को बराबर मानते हैं, चाहे उसका कास्ट कुछ भी हो, चाहे उसका कलर कुछ भी हो, रेस कुछ भी हो, उसकी रिलीजन कुछ भी हो, सेक्स कुछ भी हो, उसका सभी इक्वल है। इसका मतलब किसी भी सोसाइटी के लिए कोई भी प्रिविलेज नहीं होगा, एक्सेप्शन रखा गया है जैसे कि schedule caste, schedule tribe, OBC and women. Economic justice की बात करें तो इकोनॉमिक फैक्टर्स के अंदर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा किसी के भी साथ, सिंपल सी बात, ठीक है ना। और एलिमिनेशन करने की कोशिश करी जाएगी जो इनइक्वालिटी है हमारे समाज के अंदर। और social justice and economic justice को हम डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस भी बोलते हैं, हमको ये बात पता होनी चाहिए, ठीक है। इस कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, सिंपल सी बात, ठीक है ना, कि डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस क्या होता है। तो डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस मतलब social justice plus economic justice. And political justice की बात करी जाए, सिंपल सी बात, सबको इक्वल पॉलिटिकल राइट होना चाहिए, वन वोट वन वैल्यू होनी चाहिए, सबको इक्वल वॉइस होनी चाहिए, सिंपल सी बात, ठीक है ना। और justice social, economic and political, ये कहाँ से लिया हमने? रशियन रेवोल्यूशन से इंस्पायर हुए हैं 1917 के अंदर। इसके बाद आता है लिबर्टी। लिबर्टी का मतलब क्या होता है? लिबर्टी का मतलब होता है किसी भी एक्टिविटी के ऊपर उसकी इंडिविजुअल की कोई भी रिस्ट्रेंट ना हो, है ना, सिंपल सी बात, ठीक है ना। And at the same time providing opportunity for the development of individual personality, ये भी इसका मतलब होता है, ठीक है। एंड प्रियम्बल के अंदर जो लिबर्टी है वो किस किस की है? Thought, expression, belief, faith and worship की है, सिंपल सी बात, ठीक है ना। एंड दूसरी बात, जो लिबर्टी है ना, मतलब कि वो क्या है, एब्सोल्यूट नहीं है, it is qualified. और लिबर्टी को कौन इंश्योर करता है? हमारे फंडामेंटल राइट जो है वो इंश्योर करते हैं, ठीक है ना। और इसका मतलब ये नहीं कि लिबर्टी का मतलब कि ये लाइसेंस है कि आप कुछ मर्जी करें। लिबर्टी का मतलब सिर्फ यही है कि आप जो करें उससे आपको लाभ हो बट दूसरे की हानि ना हो, ये है लिबर्टी का मतलब, ठीक है। एंड ये जो लिबर्टी है, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, ये तीनों कंसेप्ट हमने फ्रेंच रेवोल्यूशन से लिए 1789 से 1799 तक जो चली थी। इसके बाद आता है इक्वालिटी का कंसेप्ट। इक्वालिटी मतलब absence of any privileges to any section of society. कोई भी सेक्शन ऑफ सोसाइटी के पास कोई भी स्पेशल प्रिविलेजेस नहीं होंगे।
सबके पास मतलब कि कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा इंडिविजुअल का किसी भी चीज़ से related, race, religion, caste, sex, ठीक है ना। PREAMBLE जो है सिक्योर करता है सभी सिटीजन को equality of status and opportunity, सभी का स्टेटस इक्वल एंड अपॉर्चुनिटी बराबर, सबको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तीन डायमेंशन पर हम इक्वालिटी को देखते हैं, सिविक, पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक। अगर हम सिविक इक्वालिटी की बात करें तो बहुत सारे फंडामेंटल राइट आ जाते हैं हमारी सिविक इक्वालिटी को इंश्योर करने के लिए, जैसे आर्टिकल नंबर 14, आर्टिकल नंबर 15, 17 एंड 18, ये सब सिविक इक्वालिटी को प्रमोट करते हैं। Equality before law, prohibition of discrimination on the ground of religion, race, caste, sex and place of birth, equality of opportunity in matter of public employment, abolition of untouchability and abolition of titles. ये सब इंश्योर करते हैं कि हमारे पास सिविक इक्वालिटी हो। इसके बाद पॉलिटिकल इक्वालिटी के लिए, पॉलिटिकल इक्वालिटी के लिए हमारे पास आर्टिकल नंबर 325 एंड आर्टिकल नंबर 326। ये क्या बोलता है? कोई भी पर्सन इनएलिजिबल नहीं हो सकता इलेक्टोरल रोल पे अपना नाम रजिस्टर करवाने से अगर on the basis of religion, race, caste and sex. हाँ, एज अगर उसकी 18 साल से कम है तो इनएलिजिबल है वो, ठीक है ना, एलिजिबल नहीं है। Second, election to the Lok Sabha and the state assembly to be on the basis of adult suffrage. भाई आप इलेक्शन लड़ सकते हो लोकसभा एंड स्टेट असेंबलीज का, सिंपल सी बात, आप वोट दे सकते हो उसमें on the basis of adult suffrage. Directive principle of state policy article number 39 ये इंश्योर करता है क्या कि इकोनॉमिक इक्वालिटी, वीमेन को और मेन को इक्वल वर्क के लिए इक्वल पे दी जानी चाहिए। इसके बाद आता है फ्रेटर्निटी का कंसेप्ट, मतलब ब्रदरहुड का कंसेप्ट, और ब्रदरहुड के कंसेप्ट को एंश्राइन करने के लिए फंडामेंटल ड्यूटीज़ 51 ए ऐड करी गई, सिंपल सी बात, ठीक है ना, ताकि हर ये ड्यूटी है सभी सिटीजन की कि प्रमोट करे harmony and spirit of common brotherhood. सबको ये सबकी ड्यूटी है कि सब प्रमोट करें ब्रदरहुड को, फ्रेटर्निटी को, सिंपल सी बात, ताकि हमारे देश की यूनिटी, इंटीग्रिटी बची रहे, सिंपल सी बात, ठीक है ना। तो इसी कारण से ये बोला गया, सिंपल सी बात, ठीक है ना। एंड इसके बाद यूनिटी एंड इंटीग्रिटी, सिंपल सी बात, ये भी एम्ब्रेस करता है आर्टिकल 1 के अंदर। ये unity and integrity psychological and territorial dimension में भी है। साइकोलॉजिकल डायमेंशन में मतलब जो ब्रेन में है और साथ साथ में टेरिटोरियल डायमेंशन में भी है, सिंपल सी बात। इसी कारण से इंडिया के अंदर फेडरेशन ऑफ स्टेट्स की जगह एक टर्म इस्तेमाल हुई यूनियन ऑफ स्टेट्स, ताकि क्लियर कर दे कि हमारे जो स्टेट्स हैं, सिंपल सी बात, उनके पास कोई भी अधिकार नहीं है एक यूनियन से अलग होने का, सिंपल सी बात। और ना ही किसी से क्या है कि ये साइन करवाया गया है कि तब जाके वो फेडरे मतलब यूनियन का पार्ट बना है, ठीक है ना। लेकिन फिर भी झगड़े तो होते रहते हैं रीजनलिज्म, कास्टिज्म, लिंग्विज्म के ऊपर, लेकिन फिर भी भारत हमेशा से यूनाइटेड रहा है, ठीक है। इसके बाद सिग्निफिकेंस क्या है PREAMBLE की?
Preamble की अगर हम सिग्निफिकेंस की बात करें तो ये फिलोसफी और फंडामेंटल जो वैल्यूज़ थी, जैसे पॉलिटिकल, मोरल और रिलीजियस, ये सब वैल्यूज़ जब हम प्रियम्बल को पढ़ते हैं तो ये बता देता है कि THE CONSTITUTION किस कंटेक्स्ट में लिखा गया है। ये जो नोबल विजन था हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, वो रिफ्लेक्ट करता है। जो ड्रीम था, एस्पिरेशन था founding father of the constitution, उनके ड्रीम्स को रिफ्लेक्ट करता है। सर अलाडी कृष्णा स्वामी अय्यर जो कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर थे, उन्होंने बोला preamble to our constitution expresses that we had thought और ड्रीम सो लॉन्ग। जो हमने इतने दिनों तक सोचा, इतनों दिनों जो इतने लम-, समय से सोचा था, वो जो है वो सही हो गया। अब के एम मुंशी जो हैं वो बोलते हैं preamble is the horoscope of our sovereign democratic republic. जो हमारे देश के मतलब कि जो प्रिंसिपल्स हैं वो उसका होरोस्कोप है, सिंपल सी बात, ठीक है। उसके बाद पंडित ठाकुर दास भार्गव ये बोलते हैं preamble is the most precious part of the constitution and it is the soul of the constitution. बहुत बारी, बहुत बारी बोला हुआ है preamble is the source of the constitution. किसने बोला? It is Pandit Thakur Das Bhargava. इसके बाद क्या है कि सिंपल सी बात, ठीक है ना, अर्नेस्ट बेकर, इसने क्या बोला, सिंपल सी बात, ठीक है ना, preamble as the की नोट। प्रियम्बल जो है वो क्या है, की नोट है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, सिंपल सी बात, ठीक है ना, किसमें, अपनी principles of social and political theory के अंदर। बहुत सारों ने बहुत सारी चीज़ें बोली हैं, सिंपल सी बात, ठीक है ना। एंड आगे चलते हैं। अब क्वेश्चन ये उठता है कि प्रियम्बल क्या THE CONSTITUTION का पार्ट है या फिर नहीं है। सबसे पहले आता है बैरू, बेरूबारी यूनियन केस 1960, इसने बोल दिया कि प्रियम्बल THE CONSTITUTION का पार्ट नहीं है। इसके बाद आया केशवानंद भारती केस 1973 के अंदर, इसने बोल दिया कि यस, जो प्रियम्बल है it is the part of the constitution. फिर इसके बाद आया L I C of India 1995 के अंदर एक केस आता है, इसने बोला yes preamble is an integral part of the constitution, simple सी बात, ठीक है ना, ठीक है। एंड इसने एक और चीज़ जो है ये बात भी बोली कि प्रियम्बल के बारे में कि प्रियम्बल ना तो सोर्स है ना ही किसका पावर का to the legislature, not provision upon the power of legislature. मतलब कि ना तो लेजिस्लेचर को यहाँ से कोई पावर मिलती है और ना ही ये प्रियम्बल जो है प्रोविजन है लेजिस्लेचर की पावर के ऊपर, सिंपल सी बात, ठीक है ना। इसके बाद जो प्रियम्बल है वो नॉन जस्टिसेबल है, अगर कोई बात पूरी नहीं होती आप, अ, सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्टली नहीं जा सकते, सिंपल सी बात, ठीक है ना। So it is not enforceable by any law, ठीक है। अब क्या प्रियम्बल को अमेंड किया जा सकता है, सिंपल सी बात, ये बात उठी। तो बेरुबारी यूनियन केस ने ये बोल दिया था कि क्योंकि preamble is not a part of the constitution so it can't be amended, but Kesavananda Bharati case ने बोला सिंपल सी बात, yes it can be amended under the article 368, but आप इसके बेसिक स्ट्रक्चर को क्या कर सकते हैं, सिंपल बात, आप अमेंड नहीं कर सकते। और बेरुबारी यूनियन केस में जो भी बोला गया वो गलत बोला गया, हम चीज़ हम बोलते हैं। इसी कारण से फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1976 के अंदर THE CONSTITUTION को अमेंड किया गया और ऐड किया गया सोशलिस्ट सेकुलर इंटीग्रिटी वर्ड्स, ठीक है ना। तो ये था आज के इस लेक्चर में। आई होप आपको समझ में आओगी ये वाली क्लास। मिलते हैं लेक्चर नंबर 5 में। पीयूष ठाकुर साइनिंग ऑफ। जय हिंद, जय भारत।